नमस्कार, कक्षा आठ, एक्सरसाइस 3.3, प्रश्न 11 हम करने जा रहे हैं, आपके सामने एक आकरिती दी गई है, आकरिती 3.33, इसका नाम है, इसमें मैयर ओफ एंगल सी, यानि की कोण सी का माप हमें निकालना है, मैयर ओफ एंगल सी गयात कीज़े, यदि AB, रेखा खंड AB, DC के समानतर है, यह रेखा AB, CD के समानतर है, तो दिखें बच्चो, यह दो समानतर रेखाएं हैं, और यह है एक तिरियक रेखा, हमें पता है, समानतर रेखाओं के लिए, तिरियक रेखा के, एक ही और के, अंदर वा रहा हूं यदि दो रेखाएं समानतर हों तो तिर्यक रेखा के एक और के अंतह कोणों का योग 180 डिगरी होता है इसका अर्थ क्या हुआ कि देखे ये तिर्यक रेखा है ये समानतर रेखा हैं तो कोण C और कोण B कोण B प्लस कोण C इन दोनों का योग 180 डिगरी के बराबर होगा अब कोण B कितना है 120 डिगरी प्लस कोण C हमें नहीं पता तो कोण C की जगा लिखा कोण C और ये है 180 डिगरी यहां से कोण C कितना आ गया 180 डिगरी 120 यहां C के साथ प्लस हो रहा है उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा कोण C आ गया 180 डिगरी में से 120 माइनस कर दो 60 डिगरी हमें कोण C का माप निकालना था तो हमने कोण C का माप निकाल दिया है जो की आया है 60 डिगरी और यह क्यों आया क्योंकि ये दोनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर थी तो तिरियक रेखा के एक और के अंतह कोणों का योग 180 डिगरी होता है तो ये 120 डिगरी है तो ये 60 डिगरी होगा आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रशन अच्छे से समझाया होगा इस प्रशनावली के बाकी वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल पर सर्च कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसे आपको बाकी वीडियोस भी दिखाई देंगे आशा करता हूँ ये वीडियोस आपके इस प्रशनाबली को समझने में सहायक होंगे धन्यवाद